सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 23 दिसंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो देखिए पहला प्रश्न क्या है, अभी हाल ही में किस हवाई अड्डे ने राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2021 को जीत लिया है? तो आंसर होगा हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो अभी हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2021 के तहत ऊर्जा दक्षता ब्यूरो के द्वारा योग्यता प्रमाण पत्र से सम्मानित किया गया और इसे ऊर्जा संरक्षण के क्षेत्रों में उत्कृष्ट प्रयासों के लिए ये सम्मान मिला है। और आपको बता दूं, हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट इस क्षेत्र में एकमात्र ऐसा हवाई अड्डा है जिसे ये विशिष्ट पहचान मिली है। आपको याद होगा कुछ दिन पहले हम लोगों ने पढ़ा था, अभी एक राज्य है जिसको भी नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड मिला था। बताइए कौन सा राज्य है वो? तो आंसर होगा राजस्थान। और एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं अगर कि नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे हमने अभी कब मनाया, तो आंसर होगा आपका 14 दिसंबर को। चलो मुझे बताओ, 4 रनवे वाला देश का पहला हवाई अड्डा हवाई अड्डा कौन सा होगा? तो आंसर होगा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और अगर आपसे पूछा जाए कि ईएसजी रिपोर्ट लॉन्च करने वाली भारत की पहली एयरलाइन अभी कौन सी बनी, तो आंसर होगा इंडिगो एयरलाइन। ईएसजी मतलब हो गया एनवायरमेंट सोशल एंड गवर्नेंस। और जो आपका इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ना, वो किस वर्ष तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हवाई अड्डा बन जाएगा? तो आंसर होगा 2030 तक। वैसे अभी हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से आपको याद होगा कि यहीं पर भारत की पहली संपर्क रहित कार पार्किंग सेवा शुरू हुई थी। कोचीन एयरपोर्ट को रोल ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड मिला था। और हरियाणा का जो हिसार एयरपोर्ट है उसका नाम बदलकर महाराजा अग्रसेन के नाम पे कर दिया गया। यह हरियाणा का पहला सिविल एयरपोर्ट होगा। ये अभी तक हमारी सेना का एयरपोर्ट था। और 2021 की स्काईट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट रैंकिंग में भारत का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट कौन सा रहा? इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि वर्ल्ड में 45 नंबर पे है और इसमें टॉप पे है कतर का हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट। उसी तरह से याद रखना, औरंगाबाद हवाई अड्डे का नाम बदलकर संभाजी महाराज एयरपोर्ट कर दिया गया। अयोध्या एयरपोर्ट का नाम बदलकर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम एयरपोर्ट कर दिया गया। चलो आप तो ये बताओ, गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट ये कहां पर है? ये असम में है। आधुनिक असम का संस्थापक कहा जाता है गोपीनाथ बारदोलाई को। जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पर है? तो आंसर होगा पटना में। वीर सावरकर एयरपोर्ट कहां पर है? तो आंसर होगा अंडमान निकोबार में। सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट कहां पर है? आंसर होगा कोलकाता में। और सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती को हम पराक्रम दिवस के रूप में भी मनाते हैं। वो कब आती है? 23 जनवरी को। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पे भी एयरपोर्ट है, कहां पर? नागपुर में। लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट आपको मिलेगा बनारस वाराणसी में। चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट आपको मिलेगा लखनऊ में। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट ये आपको मिलेगा रांची में। और बिरसा मुंडा के नाम पे जो स्टेडियम बन रहा है, हॉकी स्टेडियम, कहां पे? उड़ीसा में। ये भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप याद रखना, एयरपोर्ट से रिलेटेड बताए मैंने आपको। बढ़ते आगे।
फिर बताइए हाल ही में किस यूनिवर्सिटी ने द एशिया अवार्ड्स 2021 में digital innovation of the year का पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी। तो अभी ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी ने Times Higher Education Asia Awards 2021 में digital innovation of the year का पुरस्कार जीता है। और ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी एकमात्र भारतीय यूनिवर्सिटी है जिसे digital innovation of the year पुरस्कार के लिए चुना गया। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं अभी पिछले महीने 2022 क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में टॉप पे कौन सा यूनिवर्सिटी था? National university of Singapore. और कुछ महीने पहले टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 आई थी, उसमें टॉप पे था यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड। चलो बताओ अभी एशियन डेवलपमेंट Bank ने असम स्किल यूनिवर्सिटी की स्थापना के लिए कितने मिलियन डॉलर के लोन को मंजूरी दी? तो आंसर होगा 112 मिलियन डॉलर। अच्छा, यूनिवर्सिटी की बेटी की बात है, कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs का मैं आपको रिवीजन करवाता हूं। पहले तो आपसे पूछूंगा, आप बताओ राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय ये कहां पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा मणिपुर में। और खेल से आपको याद आएगा अभी किस राज्य ने खेल को उद्योग का दर्जा दिया था? तो आंसर होगा मिजोरम ने। पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी बनेगी भारत की कहां पे? कुशीनगर उत्तर प्रदेश में। रेल यूनिवर्सिटी तो आप जानते ही हो गुजरात के बड़ोदरा में बनी है। दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की पहली वाइस चांसलर कौन बनी है? कर्णम मल्लेश्वरी। ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला है ये, वेटलिफ्टर है। सन 2000 के सिडनी ओलंपिक में इन्होंने ब्रोंज मेडल जीता था। चलो बताओ इंडियन हेरिटेज इंस्टीट्यूट कहां पे बनेगा? नोएडा में। पूछा जाए आपसे जनजाति संग्रहालय कहां पे बनेगा? झारखंड के रांची में। और वर्ल्ड यूनिवर्सिटी समिट 2021 का आयोजन कहां पे किया गया था? इसी साल की बात है, ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी में। और ये कहां पर है? ये हरियाणा में है। चलो बताओ अभी किस राज्य ने विश्वविद्यालयों में जेंडर छात्रों को आयु सीमा में छूट दी? तो आंसर होगा केरल ने। लेकिन अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि अभी किस राज्य ने सरकारी नौकरी में एक प्रतिशत आरक्षण दिया ट्रांसजेंडरों को, तो आंसर होगा कर्नाटक ने। और ऐसा करने वाला ये पहला राज्य बन गया। और बताओ किस राज्य ने कॉलेजों में आपदा प्रबंधन को अनिवार्य विषय के रूप में पढ़ाए जाने की घोषणा की थी? तो आंसर होगा उड़ीसा ने। अभी बिहार में भी पहली खेल यूनिवर्सिटी बनेगी, कहां पे? बिहार के राजगीर में। और लद्दाख में जो केंद्रीय विश्वविद्यालय बन रहा है उसका नाम सिंधु नदी के नाम पे रखा जाएगा। और ये पहली यूनिवर्सिटी होगी हमारे देश की जिसका नाम किसी नदी के नाम पर होगा। और उत्तर प्रदेश के मेरठ में भी राज्य की पहली खेल यूनिवर्सिटी खोली जाएगी जिसका नाम मेजर ध्यानचंद के नाम पर होगा। और इसी तरह से आपको याद होगा अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने सहारनपुर स्टेट यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर किसके नाम पे कर दिया? मां शाकंभरी के नाम पे। और उत्तर प्रदेश का पहला आयुष विश्वविद्यालय कहां पे खुलेगा? गोरखपुर में। और यूनिवर्सिटी से एक प्रश्न और बन जाता है कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स ये कहां पे हुए? दूसरा एडिशन कर्नाटक में। याद रखना ये सारे पॉइंट बढ़ते आगे।
फिर बताइए, अभी दिसंबर 2021 में भारतीय वायुसेना के द्वारा एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली के पहले स्क्वाड्रन को किस क्षेत्र में तैनात किया गया? तो आंसर होगा पंजाब सेक्टर। अच्छा, पहले तो ये याद रखना, ये S four air defence missile system है, इसे हमने रशिया से खरीदा है और अभी भारतीय वायुसेना ने पंजाब सेक्टर में इस एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली का पहला स्क्वाड्रन तैनात किया। और एस फोर हंड्रेड का ही दूसरा नाम ट्रायम्फ है। किससे लिया हमने? रशिया से लिया। और यहाँ पे 400 का मतलब क्या हो गया कि 400 किलोमीटर की रेंज में अगर कोई भी हवाई ऑब्जेक्ट आएगा तो हम उसे तबाह कर सकते हैं। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं राफेल का निर्माण कहां पे किया गया या राफेल हमने कहां से लिया? फ्रांस से लिया। फ्रांस की डसोल्ट कंपनी ने बनाया और इसे हरियाणा के अंबाला से भारत में शामिल किया गया था। अभी आपको याद होगा डीआरडीओ ने उड़ीसा के बालासोर तट से स्मार्ट यानी कि सुपरसोनिक मिसाइल असिस्टेड टॉर्पीडो का सफल परीक्षण किया था। और अभी परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल है अग्नि प्राइम, इसका भी सफल परीक्षण किया था डीआरडीओ ने उड़ीसा के तट से ही। ब्रह्मोस क्या है? ब्रह्मोस जो रशिया और भारत ने मिलकर बनाई है, ये एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है और इसे ही कहते हैं दागो और भूल जाओ, फायर एंड फॉरगॉट मिसाइल। और आपको याद होगा रशिया के साथ हमने टू प्लस टू वार्ता भी किया था। वैसे भारत टू प्लस टू वार्ता किसके साथ करता है? जापान के साथ करते हैं, ऑस्ट्रेलिया के साथ, यूएसए के साथ। और भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, इन चारों देशों को क्या कहते हैं हम? क्वाड देश कहते हैं। और टू प्लस टू में क्या होता है? दोनों देश के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री होते हैं। और इन क्वाड देशों के बीच में एक एक्सरसाइज भी होती है, बता सकते हो कौन सी एक्सरसाइज? मालाबार एक्सरसाइज। और अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि क्वाड के अलावा भारत ने किस देश के साथ टू प्लस टू वार्ता की, तो आंसर हो जाएगा आपका रशिया। और वैसे अभी डीआरडीओ ने सी ए डी एस यानी कि कंट्रोल एरियल डिलीवरी सिस्टम, इसका भी हवाई परीक्षण किया। कहां पे? आगरा में। इसका मतलब ये हो गया कि अगर आपको कोई भी पेलोड डेस्टिनेशन पे पहुंचाना है बिल्कुल सटीकता से तो इसका उपयोग किया जाए। और इसकी कैपेसिटी कितनी होगी, कितना भार उठाने की? 500 किलोग्राम। तो ये पॉइंट भी मैंने आपको बताया, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में जो हमारी शटलर है पीवी सिंधु, इनको किस वर्ष तक बीडब्ल्यूएफ एथलीट आयोग के सदस्यों में शामिल किया गया? तो आंसर होगा 2025 तक। तो पूर्व विश्व चैंपियन भारतीय शटलर पीवी सिंधु को पांच अन्य लोगों के साथ में बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में अभी नियुक्त किया गया है। कब तक के लिए? 2025 तक के लिए। देखो पीवी सिंधु से आपको याद आता होगा 2016 का रियो ओलंपिक जिसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। अभी टोक्यो ओलंपिक 2020 में इन्होंने ब्रोंज मेडल जीता था। और अभी कुछ दिन पहले ही हमने पढ़ा था इन्होंने B W F world tour finals 2021 में सिल्वर मेडल जीता था।
और उन्होंने 2018 में इसी टूर्नामेंट में गोल्ड जीता था और ऐसा करने वाली ये एकमात्र भारतीय बनी थी। अच्छा, वैसे पीवी सिंधु के ऊपर एक बुक भी हम लोगों ने पढ़ी थी। बुक का नाम है shuttling to the top, the story of PV Sindhu. अगर डेली Current Affairs आप लोग देखते होंगे हमारा, तो ये बुक आपको जरूर याद होगी। किसने लिखा था इस बुक को? वी कृष्ण स्वामी ने। और अभी हमने पढ़ा भी था कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने men's player of the year किसे चुना? डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसेन को। और women player of the year चुना ताइवान की ताई जू यिंग को। और अभी B W F world badminton championship में सिल्वर जीतने वाले भारतीय पुरुष कौन बन गए? तो आंसर होगा श्रीकांत किदाम्बी। अच्छा, थॉमस कप का संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन से। उसी तरह से उबेर कप का संबंध भी किससे है? बैडमिंटन से। और अभी उबेर कप को किस देश ने जीता? चाइना ने। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको कुआलालंपुर मलेशिया में। और अभी जो टोक्यो पैरालंपिक 2020 हुए थे उसमें दो गेम्स को पहली बार शामिल किया गया था, एक तो टाइक्वांडो और एक बैडमिंटन। और भारत ने तो वैसे टोटल 19 मेडल जीते थे, जिसमें से 5 गोल्ड थे और उन 5 में से भी 2 गोल्ड बैडमिंटन में आए थे। किस किसने जीते थे वो? प्रमोद भगत और कृष्णा नागर ने। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव का टैग दिया? तो आंसर होगा पंजाब। तो अभी पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं कौन? चरणजीत सिंह चन्नी। उन्होंने भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को एक वार्षिक राज्य उत्सव के रूप में घोषित किया है। और अभी इसकी घोषणा 25वीं श्री भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को हरी झंडी दिखाने के दौरान उन्होंने की। उन्होंने पंजाब के लुधियाना में इस्कॉन मंदिर के लिए 2.51 करोड़ रुपए के अनुदान की भी घोषणा की। अच्छा, वैसे तो जगन्नाथ रथ यात्रा ये कहां शुरू होती है? पूरी उड़ीसा में। तो अब याद रखना, किस राज्य ने जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव घोषित किया? तो आंसर होगा पंजाब ने। अच्छा, वैसे बताओ, अरुणाचल प्रदेश का राज्य तितली अभी किसे घोषित किया गया था? केसर ए हिंद को। सिक्किम की राज्य मछली घोषित किया गया केटली को। और अभी लद्दाख का राजकीय पशु बना स्नो लेपर्ड, हिम तेंदुआ। और राजकीय पक्षी कौन सा बना? काली गर्दन वाली क्रेन। अब बात यहाँ पे पंजाब की है तो ये रहा मैप में पंजाब। देखो, पंजाब की कैपिटल चंडीगढ़ है और आपको याद होगा यहीं पे देश का सबसे ऊंचा एयर प्यूरिफिकेशन टावर भी लगाया गया था। और चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन को 5 star eat right station certificate भी मिला था और ये सर्टिफिकेट पाने वाला ये देश का 5वां रेलवे स्टेशन बना था। यहाँ के मुख्यमंत्री नए बन गए चरणजीत सिंह चन्नी, गवर्नर भी नए बन गए बनवारी लाल पुरोहित।
अभी पंजाब ने मेरा घर मेरा नाम योजना शुरू की थी और पंजाब ने स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए I am Punjab पहल शुरू की। I am मतलब हो गया इनोवेशन मिशन। पंजाब ने कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया था सोनू सूद को। अच्छा, पंजाब का मार्शल आर्ट क्या कहते हैं उसको? गतका कहते हैं। पंजाब ने मेरा काम मेरा मान योजना शुरू की थी और परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2019-20 आया था, उसमें टॉप पर आया था पंजाब। उसके अलावा याद रखना जो पंजाब है ये ग्लोबल कोवैक्स अलायंस में शामिल होने वाला पहला भारतीय राज्य बना था। पंजाब का भी तेईसवां जिला बना था मलेरकोटला, संगरूर जिले से अलग होकर के। और यहाँ पे चलती है आशीर्वाद योजना, जिसे पहले शगुन योजना के नाम से जाना जाता था। अभी इसमें जो गरीब परिवार की बेटी को उनकी शादी के वक्त जो सहायता राशि दी जाती है ना, उसको बढ़ा दिया गया, इक्कीस हजार रुपए से बढ़ा करके इक्यावन हजार रुपए कर दिया गया। और पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव बनी थी विनी महाजन। और बताओ पंजाब का राजकीय जलीय जीव किसे घोषित किया गया? ब्यास नदी में पाई जाने वाली सिंधु डॉल्फिन को। याद रखना ये सारे पॉइंट। बढ़ते आगे। चलिए बताइए, अभी हाल ही में 100% टीकाकरण, टीकाकरण की दोनों खुराक की बात कर रहे हैं, तो ऐसा करने वाला पहला यूनियन टेरिटरी कौन सा बन गया? तो आंसर होगा अंडमान निकोबार। और आपको याद होगा अभी कुछ समय पहले ही तो हम लोगों ने पढ़ा था कि हिमाचल प्रदेश पहला राज्य बन गया है जहां पे 100% टीकाकरण का लक्ष्य पूरा कर लिया गया। मतलब वहां के सभी लोगों को कोरोना की दोनों खुराकें लग चुकी है। और अब अंडमान निकोबार भी ऐसा करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया। और इसी तरह से देखो चार पांच क्वेश्चन आपके तैयार हो जाते हैं। पहला गांव पूछेगा ऐसा करने वाला तो जम्मू कश्मीर का वेयान गांव। पहला जिला पूछेगा तो हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला। पहला राज्य पूछेगा तो हिमाचल प्रदेश। और अब पहला यूनियन टेरिटरी बन गया अंडमान निकोबार। और वैक्सीन की बात चल रही है तो कोवैक्सीन इसको किसने बनाया था? भारत बायोटेक ने, हैदराबाद की कंपनी है। कोविशील्ड आप जानते हो पुणे के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बनाया। स्पुतनिक वी को बनाया था रशिया ने। और जाइकोव डी जायडस कैडिला ने बनाया था इसको। और ये डीएनए आधारित वाली पहली वैक्सीन है। अब बात यहाँ पे अंडमान निकोबार की है तो ये रहा मैप में अंडमान निकोबार। कैपिटल इसकी पोर्ट ब्लेयर है। यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? देवेंद्र कुमार जोशी। और आपको बता दूं भारत का जो एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है यहीं पे आपको मिलेगा, बैरन आइलैंड वॉल्केनो जिसे कहते हैं। और यहाँ का हाईकोर्ट लगता है कोलकाता हाईकोर्ट में। अच्छा, भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क भी आपको यहीं पे मिलेगा, साउथ बटन नेशनल पार्क। सबसे ऊंचा कौन सा है? लद्दाख में है हेमिस नेशनल पार्क। और यहीं पे रॉस द्वीप का नाम बदल के क्या कर दिया गया? नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। नील द्वीप का नाम शहीद द्वीप करा गया और हेवलॉक द्वीप का नाम स्वराज द्वीप किया गया। तो याद रखना ये। बढ़ते आगे।
अच्छा बताइए, हाल ही में किसने United Nation Women's Award for Leadership Commitment 2021 जीता? तो आंसर होगा दिव्या हेगड़े ने। तो अभी कर्नाटक की दिव्या हेगड़े ने यूनाइटेड नेशन वुमेन्स अवार्ड 2021 को जीत लिया है। और उन्होंने किसके लिए ये अवार्ड जीता, मतलब किसके लिए इनको ये सम्मान मिला? तो उन्हें जलवायु कार्रवाई प्रयासों के माध्यम से लैंगिक समानता को आगे बढ़ाने में उनकी निरंतर प्रयासों के लिए ये सम्मान मिला है। बाकी doctor Nageshwar Reddy Rudolf V Schindler award पाने वाले ये पहले भारतीय बने थे। Kriti Karanth wild innovator award पाने वाली ये पहली भारतीय महिला बनी थी। और शरण कुमार लिम्बाले तो आप जानते ही हो, सरस्वती सम्मान 2020 जीता था, जो कि इसका 30वां संस्करण था उनके उपन्यास सनातन के लिए। उसी तरह से शरण से आपको क्या याद आएगा? शरद, शरद पगारे। 30वां व्यास सम्मान 2021 जीता इन्होंने अपने उपन्यास पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी के लिए। और अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पे कि एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार, एशिया एनवायरमेंट एनफोर्समेंट अवार्ड ये किसने जीता? सुष्मिता लेंका ने, पेंगोलिन के संरक्षण के लिए। अच्छा देखो, यूनाइटेड नेशन की बात हो रही है ना, आप जानते हो इसकी स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945 को, न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर है। वर्तमान में सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुतेरेस। लेकिन आपसे एग्जाम में प्रश्न क्या पूछा जाएगा अगर पूछना होगा तो, इसके पूर्व सेक्रेटरी जनरल थे बान की मून। अभी उनकी एक ऑटोबायोग्राफी आई है, यही मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं, इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है, बताओ कमेंट बॉक्स में टाइप करके। बढ़ते आगे। फिर बताइए हाल ही में कौन सा राज्य 25 दिसंबर को फ्री स्मार्टफोन योजना शुरू करेगा? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में योगी सरकार 25 दिसंबर को मुफ्त स्मार्टफोन योजना शुरू कर रही है। 25 दिसंबर आपको बताया पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती होती है, जिसे हम गुड गवर्नेंस डे, सुशासन दिवस के रूप में मनाते हैं। तो इस योजना में क्या होगा, राज्य सरकार स्नातक और उससे ऊपर के अंतिम वर्ष के छात्रों को स्मार्टफोन और टैबलेट बांटेगी। साठ हजार तो मोबाइल फोन और चालीस हजार टैबलेट बांटने का लक्ष्य है। अब बात उत्तर प्रदेश की है तो ये रहा मैप में यूपी। देखो इसकी कैपिटल लखनऊ है, लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। अच्छा मुझे बताओ, सार्वजनिक परिवहन के रूप में रोपवे सेवा को शुरू करने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा बना? वाराणसी। अभी पेपरलेस बजट प्रस्तुत करने वाला पहला राज्य बना था उत्तर प्रदेश। और अभी टोटल रजिस्टर्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में टॉप पे रहा उत्तर प्रदेश ही। और अभी उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले में हैदरपुर आर्द्र भूमि ये राज्य की नवी और भारत की सैतालीस फोर्टी सेवेंथ रामसर साइट बनी थी। अभी उत्तर प्रदेश ने आत्मनिर्भर कृषक एकीकृत विकास योजना को लागू करने की मंजूरी दी। बाकी ई पंचायत पुरस्कार 2021 किसने जीता? उत्तर प्रदेश ने। अनूठी उपहार योजना यहाँ पे शुरू होती है। सस्ती किराया आवास योजना यहाँ पे शुरू होती है। कुछ महोत्सव भी मैं आपको बता रहा हूं, जैसे कि केला महोत्सव ये उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में मनाया गया। काला नमक चावल महोत्सव उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर में मनाया गया।
गुड़ महोत्सव जिसे जेगिरी महोत्सव भी कहते हैं, उत्तर प्रदेश के लखनऊ में मनाया गया। और याद रखना, उत्तर प्रदेश के झांसी में पहली बार स्ट्रॉबेरी महोत्सव भी मनाया गया था। तो इतना आप यहां से याद रखना। बढ़ते आगे चलिए बताइए, अभी हाल ही में किसे बीजिंग ओलंपिक के लिए भारतीय दल के शेफ डी मिशन नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा हरजिंदर सिंह को। तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने अभी ice hockey association of India के जो महासचिव हैं हरजिंदर सिंह, इनको 2022 में होने वाले विंटर ओलंपिक गेम्स जो कि बीजिंग चाइना में होंगे, उसके लिए भारतीय दल के शेफ डे मिशन के रूप में नियुक्त किया गया। शेफ डे मिशन का सिंपल सा अर्थ ये हो गया कि वहां पे जो भारतीय दल जाएगा उसका नेतृत्व करता है ये पर्सन जिसको बोलते हैं शेफ de mission. और आपको बता दूं, ये जो हरजिंदर सिंह है ना, तेईसवें शीतकालीन जो ओलंपिक हुए थे कब, 2018 में साउथ कोरिया के प्योंगचेंग में, उसमें भी भारतीय दल के शेफ डे मिशन रहे थे ये। अच्छा, अभी टोक्यो ओलंपिक 2020 में शेफ डे मिशन कौन बने थे? बीरेंद्र प्रसाद वैश्य। बाकी संजीव मेहता फिक्की के प्रेसिडेंट हैं, Alka Upadhyay National Highways Authority of India की चेयरपर्सन है, पराग अग्रवाल ट्विटर के नए सीईओ बने। वैसे बीजिंग ओलंपिक ये 2022 में होंगे, विंटर ओलंपिक्स हैं ये, और इसमें शुभंकर हैं बिंग ड्वेन ड्वेन और शुएन रॉन रॉन। और इसके बाद जो अगले ओलंपिक होंगे 2024 में विंटर ओलंपिक, वो पेरिस फ्रांस में होंगे। अच्छा, आप तो ये बताओ 2032 के ओलंपिक कहाँ पे होंगे? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। वैसे इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बात कर लें अपन तो देखो इसका हेडक्वार्टर मिलेगा लुजैन स्विट्जरलैंड में और प्रेसिडेंट है थॉमस बक। अभी इसका मोटो में थोड़ा सा परिवर्तन हुआ है। क्या है मोटो? सीटीएस, एलटीएस, फोर्टीएस। एक लास्ट वर्ड जुड़ गया इसमें जिसका बोलते हैं कम्युनिटीज, और इंग्लिश में बोलोगे तो फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर टुगेदर। ध्यान रखना, ये बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस Bank ने 2020-21 के लिए डिजिटल भुगतान में शीर्ष स्थान हासिल किया? तो आंसर होगा Bank ऑफ बड़ौदा। तो Bank ऑफ बड़ौदा ये वित्त वर्ष 2020-21 के लिए बड़े बैंकों के बीच समग्र डिजिटल लेन देन में टॉप पे रहा है और अभी हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT ministry ने उसे ये सम्मान दिया। वैसे इलेक्ट्रॉनिक और IT minister कौन है? अश्विनी वैष्णव है, जो कि रेल मंत्रालय भी संभालते हैं। बाकी फेडरल Bank अभी इसने महिला मित्र नाम से एक बचत योजना शुरू की थी। एचएसबीसी इंडिया इसने रिसाइकल्ड पीवीसी प्लास्टिक से बना भारत का पहला क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया था और ICICI bank online platform trade emerge को लॉन्च किया था। बाकी Bank ऑफ बड़ौदा, देखो Bank ऑफ बड़ौदा स्थापना होती है 1908 में। अभी दो बैंकों का विलय हुआ था इसमें, विजया Bank और देना Bank का। हेडक्वार्टर मिलेगा वडोदरा गुजरात में। चेयरमैन कौन है? हसमुख अधिया है। और एमडीसीओ कौन है? संजीव चड्डा। इसका टैगलाइन क्या होता है? India's international bank. बढ़ते आगे।
फिर बताइए अभी हाल ही में अधिग्रहण के बाद कौन सा समूह देश में एकमात्र निकल उत्पादक बन गया है? तो आंसर होगा वेदांता लिमिटेड। तो अभी वेदांता लिमिटेड ने गोवा स्थित निकोमेट का अधिग्रहण कर लिया, यानी कि उसे खरीद लिया, जो कि एक प्रमुख निकल और कोबाल्ट उत्पादक है। और इसी के साथ वेदांता अब देश का एकमात्र निकल उत्पादक बन गया है। निकल ये एक प्रमुख कच्चा माल है जिसका उपयोग इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए स्टेनलेस स्टील और बैटरी के निर्माण में किया जाता है। वर्तमान में आपको बता दूं, भारत अपनी निकल आवश्यकताओं को 100% आयात ही करता है, इंपोर्ट ही करता है। मतलब हमारे पास इतना निकल नहीं है कि हम अपनी जरूरतों को पूरा कर सकें, इसलिए हमें बाहर से मंगाना ही पड़ता है। और यही कारण है कि आपकी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है इतनी महंगी है, बैटरीज का खर्चा। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में राष्ट्रीय गणित दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 22 दिसंबर को। तो आपको पता है भारत में हर साल 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे के रूप में मनाया जाता है। और ये जो दिन है ये प्रसिद्ध गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती को मनाया जाता है। आपको बता दूं कि वे 1918 में ट्रिनिटी कॉलेज के फेलो चुने जाने वाले पहले भारतीय बने थे। 2015 में इनके जीवन पर एक फिल्म भी बनी थी जिसका नाम था the man who knew infinity. और रामानुजन जी से एक पुरस्कार आपको याद आता होगा। चलो ये प्रश्न मैं आप ही से पूछूंगा, रामानुजन पुरस्कार 2021 के लिए किसे चुना गया? आपको बताना है कमेंट बॉक्स में टाइप करके। और एक मैथमेटिशियन है आनंद कुमार जो कि सुपर थर्टी के संस्थापक है, अभी उन्हें स्वामी ब्रह्मानंद अवार्ड 2021 के लिए चुना गया था। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे क्या प्रश्न पूछा था कि अभी किसे गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा सेल को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइस बिल्कुल लास्ट में आपको एक बार याद दिला दूं, अगर सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना है आपको। और इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके आपकी crack exam एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया गया, वहां जाकर के इनकी अच्छे से प्रैक्टिस करना। पीडीएफ भी आपको वहीं पे मिल जाएगा, एप्लीकेशन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Thank you guys.